जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं exam tour चैनल पर। जैसा कि आप जानते हैं ये लेटर वायरल हो रहा है जो कि बहुत पुराना है, फिर भी आपको जानना चाहिए। इस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ। फिर भी देखिए इसमें क्या है, bssc cgl vacancy से अपडेट है, यानी कि bssc cgl के बारे में है, जो कि मैं वीडियो इस पर बना चुका हूँ। फिर भी आप सब देखें, बहुत सारे <coughs> ये ग्रुप में मैसेज वायरल हो रहा है, तो इसे देखें क्या है। सचिव बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना, सेवा में अवर सचिव सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना। ये 8/3/2022 का है। विषय तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित करने हेतु विज्ञापन प्रारूप पर सहमति प्रदान किए जाने के संबंध में, यानी कि विज्ञापन जो है अब बहुत जल्द प्रकाशित हो जाएगी। आप सब इसे मैं पहले भी बता चुका, इसे जरूर से सामान्य प्रशासन विभाग, विभाग प्राप्तांक दस दो सौ छः, प्राप्त दिनांक तीस सात दो हज़ार उन्नीस, प्राप्तांक अड़तीस अड़तीस तिरानवे बिरासी, दिनांक पंद्रह सात दो हज़ार उन्नीस, प्राप्तांक चौंसठ बाईस, दिनांक एक सात दो हज़ार इक्कीस, प्राप्तांक बीस दस बीस छः, दिनांक तीस सात दो हज़ार उन्नीस। इसी तरीका से ये दिया गया है एक सात दो हज़ार इक्कीस और लास्ट में है बाईस एक दो हज़ार इक्कीस ये, और आपका अंत में है तीस सात दो हज़ार इक्कीस तक का। महाशय दिशा निर्देश पूर्वक विषय एवं प्रसंग के संबंध में कहना है कि प्रसंगित पत्रों के माध्यम से आय-, आयोग कार्यालय को सचिवालय सहायक के 1360 पद, मलेरिया निरीक्षक के 74 पद, अंगरक्षक के यानी के 370 पद, योजना सहायक के 84 एवं 41 पद, डाटा एंट्री ऑपरेटर के जीरो दो पद, अंगरक्षक के दो सौ छप्पन पद, गृहपति सह लिपिक के 20 पद केवल महिलाओं के लिए एवं गृहपति सह लिपिक के 40 पद के लिए प्राप्त हुई है। प्राप्त अधियाचनाओं के अवलोक में सम्मिलित पदों पर उपलब्ध रिक्तियों को समावेशित एवं तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा में शामिल करने हेतु विज्ञापन प्रकाशित किया जाना है। विज्ञापन प्रकाशन से पूर्व विज्ञापन प्रारूप पर विभागीय सहमति अपेक्षित है। उल्लेखनीय है कि तैयारी किए गए विज्ञापन प्रारूप में स्नातक स्तरीय प्रतियोगी परीक्षा में सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम आयु 21 वर्ष के आधार पर तैयार की गई है, जबकि गृहपति सह लिपिक पद से संबंधित प्राप्त अधियाचना के साथ संलग्न अधिसूचना तेरह छब्बीस दिनांक ग्यारह सात दो हज़ार चौदह से न्यूनतम उम्र की सीमा 18 वर्ष का प्रारूप किया गया था। यानी कि उस समय जो 14 में वैकेंसी आई थी उस समय 18 वर्ष मांगा गया था कुछ, कुछ अधिसूचना पर, जो कि अधिसूचना थी 3126 पदों के लिए, उसमें कुछ पदों के लिए 18 वर्ष मांगा गया था। तो उसी को लेकर संबंध में है। तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा में सम्मिलित हुए बाईस सौ सैंतालीस पदों का विभागवार पदवार हेतु विज्ञापन प्रारूप कर विज्ञापन प्रारूप विभागीय सहमति हेतु प्रेषित किया जाता है। यानी कि कुल पद की बात करें, अभी वर्तमान समय में बाईस सौ सैंतालीस पद आ चुका है, लेकिन अभी विज्ञापन कब तक आएगा जो कि आप लोग भी जानते हैं या मैं भी बताया था या बहुत सारा जगह से न्यूज़ मिल रहा था कि मार्च तक विज्ञापन प्रकाशित कर दिया जाएगा, लेकिन जिस तरीका अनुसार अभी तक नहीं आया है तो इससे उम्मीद थोड़ा कम हो चुका है बच्चों में। लेकिन फिर भी देखिए ये कब तक वैकेंसी आता है, वैकेंसी बहुत जल्द आने की संभावना है, थोड़ा सा ध्यान देंगे। विज्ञापन प्रारूप तैयार कर विज्ञापन प्रारूप की सहमति हेतु प्रेषित किया गया है प्रकाशित करने के बिंदुवार। तो इसलिए आप जो भी BSSC cgl का वेट कर रहे थे वो आप देख रहे हैं कि ये बहुत सारा वायरल हो रहा है। तो इससे पहले बता दें, मैं इसका जिस दिन ये आया था उसी दिन एक वीडियो बना चुका हूँ, फिर भी आप आज इसे जान जाएं कि आज नहीं तो कल, मतलब 22 में जो 2014 से वेट कर रहे थे BSSC cgl level की, यानी कि सचिवालय सहायक वगैरह की वैकेंसी के लिए, तो वो आप तैयार हो जाए। आप लोग अपना इसमें जो सब्जेक्ट रहेगा वह रहेगा मैथ्स 25 अंक, रीजनिंग 50 अंक, जीके जीएस 50 अंक और सामान्य विज्ञान रहेगा 25 अंक। इसलिए आप थोड़ा सा इस पर तैयारी अच्छा तरीका से करें, क्योंकि सीट कम होने के कारण जो भी विद्यार्थी हैं जो 14 से अभी तक वैकेंसी नहीं आई है, जो सचिवालय का वेट कर रहे हैं, वो इसमें बहुत कड़ा मुकाबला होगा। इसलिए आप लोग अपने अपने तैयारी में लग जाएं। जय हिंद, जय भारत। यदि आप exam tour पर पहली बार आए हैं तो exam tour को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।